हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करते हैं सभी लोग स्वस्थ होंगे और आगामी एग्जाम की भरपूर तैयारी कर रहे होंगे। Crescent education classes में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, हमारे संग रोज नए एस्पिरेंट्स जुड़ते हैं जो कि उत्तराखंड में सरकारी शिक्षक बनना चाहते हैं। वैसे में उनका यही प्रश्न रहता है कि क्या उत्तराखंड में सरकारी शिक्षक कैसे बने, किस एग्ज़ाम को दें जिससे कि हम लोग सरकारी शिक्षक यहाँ पर बन पाएँ और अपने शिक्षक बनने के सपने को पूरा कर पाएँ। ऐसा ही दोस्तों एग्ज़ाम है जिसका नाम है lt, उत्तराखंड lt के नाम से दोस्तों इस एग्ज़ाम को जाना जाता है। यहाँ पर दोस्तों आप अच्छी प्रिपरेशन करके यहाँ उत्तराखंड में सरकारी शिक्षक बनने के सपने को पूरा कर सकते हैं। अब ऐसे में देखिए, सबसे पहले आपको एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, इसके क्या चरण हैं, कितने चरणों में एग्जाम होता है, पेपर का क्या पैटर्न रहता है, नेगेटिव मार्किंग है या नहीं, इन सब के बारे में दोस्तों आपको पता होना चाहिए, क्योंकि जब आपके सामने रूपरेखा पूरी होगी तब उसके अकॉर्डिंग ही दोस्तों आपको प्रिपरेशन करनी होगी। तो आज की वीडियो में दोस्तों हम बात करेंगे उत्तराखंड lt की। आज की वीडियो में दोस्तों मैं इसके सिलेबस के बारे में आपको बताऊंगा, इसके पेपर पैटर्न के बारे में बताऊंगा और इसके अलावा दोस्तों मैं आपको ये भी बताऊंगा कि इसमें कितना ट्वेल्थ लेवल का आता है, कितना ग्रेजुएट लेवल का पूछा जाता है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में काफ़ी सारी चीज़ें हैं, उसके लिए मैं कोई सेपरेट वीडियो अलग से बनाऊंगा। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। उत्तराखंड में दोस्तों अगर आप सरकारी शिक्षक बनना चाहते हैं तो इसके लिए बेस्ट एग्जाम है दोस्तों उत्तराखंड lt का एग्जाम। यहाँ पर दोस्तों आप इस एग्जाम को क्रैक करके आसानी से उत्तराखंड में सरकारी शिक्षक बनने के सपने को पूरा कर सकते हैं। देखिए, सबसे पहले हम बात करते हैं इसके एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की। तो मैं आपको एक जनरल इसकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन बताऊंगा, बाकी सब्जेक्ट वाइज तो इसकी अलग-अलग है। देखिए, सिंपली आपको दोस्तों होना चाहिए इसके लिए ग्रेजुएट, ग्रेजुएशन आपका होना चाहिए। अब इसमें विषयवार कॉम्बिनेशन होता है, लेकिन अभी हम फिलहाल उसके बारे में डिटेल में बात नहीं करेंगे। तो इसमें दोस्तों सबसे पहले आपको ग्रेजुएट होना चाहिए, प्लस अगर आपके पास बीएड की डिग्री है और इसके अलावा दोस्तों अगर आपने टीईटी क्वालिफाई किया है सेकंड वाला, अब वो टीईटी चाहे सेंट्रल टेट हो चाहे आपका उत्तराखंड टेट, दोनों चल जाएंगे। ये आपने दोस्तों क्वालिफाई किए होने चाहिए, तो फिर आप उत्तराखंड lt के लिए एलिजिबल हो जाते हैं। अब देखिए, सबसे पहली बात है, हम बात करेंगे इसके चरणों की। तो कितने चरणों में एग्जाम होता है दोस्तों? ये आपका एक सिंगल चरण में होने वाला एग्जाम है, यानी कि आप एक एग्जाम देके उत्तराखंड में सरकारी शिक्षक बनने के सपने को पूरा कर सकते हैं। और सबसे बढ़िया बात है दोस्तों, इसमें जो आपको पे स्केल भी मिलता है वो बहुत हैंडसम पे स्केल मिलता है, लेवल सेवन का, यानी कि छियालीस सौ ग्रेड पे में दोस्तों आपको नौकरी मिलती है। तो काफ़ी अच्छी और रेपुटेटेड दोस्तों पोस्ट ये है और काफ़ी अच्छा भी दोस्तों यहाँ पर इसका वर्क रहता है। काफ़ी कुछ दोस्तों आपको सीखने को मिलता है, आपका मतलब एक तरह से कैरियर दोस्तों यहाँ पर सेट हो जाता है। तो देखिए, सबसे पहले हम बात करेंगे इसके चरणों की। तो चरण इसमें मैंने पहले ही बताया आपको एक है। इसमें दोस्तों आपका एक पेपर होता है जो कि हंड्रेड मार्क्स का आपका दोस्तों पेपर होता है। इसमें दो कैटेगरी होती है, एक होता है कॉमन पेपर और एक होता है दोस्तों आपका सब्जेक्टिव पेपर।
कॉमन पेपर है दोस्तों जो कि सबके लिए कॉमन रहेगा। इसको दोस्तों 30% का वेटेज दिया गया, जबकि सब्जेक्टिव को 70% का दोस्तों वेटेज दिया गया। अब देखिए सब्जेक्टिव में मैंने पहले ही बताया कि आपके सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग इनको वेटेज दिया जाता है, उसके बारे में भी दोस्तों हम डिस्कस करेंगे। तो देखिए यहाँ पर अगर आप देखें जो कॉमन पोर्शन है इसको दोस्तों बोलते हैं हम टीचिंग एप्टीट्यूड। टीचिंग एप्टीट्यूड का मतलब सीधी बात है कि आपसे शिक्षण अभिरुचि से संबंधित प्रश्न इसमें पूछे जाते हैं जिन जिनका वेटेज 30% का होता है। मतलब 100 नंबर का पेपर है तो 30 नंबर का टीचिंग एप्टीट्यूड से आता है, जबकि 70 मार्क्स का आपके सब्जेक्ट से आता है। तो आप देख सकते हैं कि दोस्तों यहाँ पर आपको बैलेंस बनाना बहुत ज़्यादा जरूरी हो जाता है, क्योंकि केवल आप टीचिंग एप्टीट्यूड पढ़ के यहाँ पर सिलेक्शन नहीं पा सकते, केवल आप अपने सब्जेक्ट में अच्छा होकर सिलेक्शन नहीं पा सकते। आपको दोनों दोनों का संतुलन बना के चलना पड़ेगा। आपको सब्जेक्ट में भी थोड़ा अच्छा स्कोर करना पड़ेगा, थोड़ा आपको टीचिंग एप्टीट्यूड में भी अच्छा करना पड़ेगा। अगर आप दोनों में थोड़ा-थोड़ा भी अच्छा कर लेते हो तो आप यहाँ पर डेफिनेटली दोस्तों सिलेक्शन ले सकते हो। देखिए ध्यान रखना है कि हमेशा ऑप्टिमिस्टिक बने, कोई नेगेटिव बात ना सोचे, क्योंकि अभी कई लोग से सोच ये सोच रहे हैं कि भाई उत्तराखंड lt के जो कैंडिडेट्स हैं उनको ज्वाइनिंग नहीं मिली है तो फिर उत्तराखंड lt की पोस्ट नहीं आएगी। देखिए दोस्तों बस ये समय का खेल है। 2200 इस समय पर lt के शिक्षक वेट कर रहे हैं प्रमोशन होने का, तो आप ही मान के चलिए कि ये लोग जैसे ही दोस्तों प्रमोट हो जाएंगे तो सीधे-सीधे आपके सामने 2200 सीटें lt की खाली हो जाती है। तो ऐसे में दोस्तों एक बहुत बड़ा चांस रहेगा lt की पोस्ट आने का, और बाकी जिन लोगों का एग्जाम हो चुका है उनको भी जल्दी ही ज्वाइनिंग मिल जाएगी, तो अपने आप ही भर्ती प्रक्रिया पूरी होगी, तो जल्दी ही आपको इसका भी नोटिफिकेशन दोस्तों देखने को मिलेगा। लेकिन ये काम अटका हुआ है, लेकिन ये काम अटका हुआ है तो इसका मतलब ये नहीं कि हमेशा ये अटका रहेगा, तो इसलिए आप अभी से दोस्तों इसके लिए प्रिपेयर करना स्टार्ट करिए। अब दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे इसके सिलेबस की। सबसे पहले हम इसके कॉमन सिलेबस की बात करेंगे जिसका नाम है टीचिंग एप्टीट्यूड। अब दोस्तों हम बात करेंगे कॉमन सिलेबस की, जो कि lt अगर आप किसी भी सब्जेक्ट से देना चाहते हैं तो वहां पर दोस्तों आपको 30 नंबर का टीचिंग एप्टीट्यूड देखने को मिलेगा। So this is the syllabus of teaching aptitude. शिक्षण अभिक्षमता या शिक्षण अभिरुचि की हम बात करें तो देखिए इसमें किस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं। ध्यान रखना है कि जो शिक्षण अभिक्षमता है उसमें दोस्तों आपकी चाइल्ड पेडागोजी यानी कि सीडीपी, शिक्षा मनोविज्ञान, इसके अलावा जो आपकी शिक्षण अभिरुचि है वो तीनों के तीनों दोस्तों इसमें आते हैं। टीचिंग एप्टीट्यूड मतलब ये सभी को लिए हुए हैं, तो इसका जो सिलेबस है दोस्तों काफ़ी ब्रॉड है, मतलब कि जो आपने टैट और सेंट्रल टैट के लिए जो आप स्टडी करते हैं उससे थोड़ा आपको ऊपर लेवल पे जाना पड़ेगा कि एक शिक्षक होने के नाते आपको अपने दायित्वों के बारे में भी पता होना चाहिए, शिक्षक और छात्र के के प्रति आपका एटीट्यूड को भी देखा जाएगा, आपका समाज के प्रति क्या एटीट्यूड है, शिक्षा के प्रति क्या एटीट्यूड है, शिक्षण विधियाँ कितनी आती हैं आपको, कम्युनिकेशन कैसे आप करते हैं, व्यवसाय आपका कैसा है, व्यवसाय के प्रति आप कितने प्रतिबद्ध हैं, ठीक है, शैक्षिक प्रयोग में आपका कितना विश्वास है, प्रॉब्लम्स को आप कितना समझते हैं, इनोवेशंस को कितना समझते हैं, और इसके अलावा दोस्तों आपको बच्चों के पूरा जो चाइल्ड शिक्षा मनोविज्ञान है उसके बारे में भी दोस्तों आपको पता होना चाहिए, यानी कि चाइल्ड साइकोलॉजी के बारे में भी दोस्तों आपको पता होना चाहिए। तो देखा जाए तो केवल सीडीपी नहीं है ये, ये है टीचिंग एप्टीट्यूड, आपको मतलब टोटल सारी चीज़ें इसमें पता होनी चाहिए। तो देखिए यहाँ पर बाइफर्केट करके सिलेबस दिया हुआ है। शिक्षकों में छात्रों के प्रति अभिवृत्ति यानी कि attitude of teachers towards students, यानी कि आप कैसा एटीट्यूड अपनाते हैं अपने स्टूडेंट्स के प्रति, यानी कि कोई बच्चा है वो क्लास में अगर ज़्यादा हल्ला कर गुल्ला करता है या बहुत ज़्यादा लड़ाई मार करता है तो आप उसका उसका एटीट्यूड, उसके प्रति आपका कैसा एटीट्यूड होगा। इसी तरह से सामाजिक परिपक्वता यानी कि सोशल मैच्योरिटी, शिक्षा के प्रति अभिवृत्ति, यानी कि आप जब टीचिंग करते हैं या शिक्षा एजुकेशन के प्रति आपका कैसा एटीट्यूड है, विचार संप्रेषण, अंतःवैयक्तिक संप्रेषण यानी कि communication of thought, interpersonal communication, शिक्षण व्यवसाय यानी कि teaching occupation and professional devotion, मतलब कि आप किस तरह से डिवोटेड हैं अपने कार्य के प्रति, एजुकेशनल एक्सपेरिमेंट्स हैं, प्रॉब्लम है, इनोवेशंस हैं, इनसे आपका क्या मतलब है, इसमें आपकी कितनी नॉलेज है, शिक्षा की क्या-क्या योग्यताएँ होनी चाहिए, उसके क्या-क्या गुण होने चाहिए। अब शिक्षण की बात करते हैं यानी कि टीचिंग की बात करते हैं तो प्रकृति कैसी है, नेचर कैसा है, एम कैसे है, ठीक है, ट्रेट्स कैसे हैं, बेसिक नेसेसिटीज़ क्या-क्या हैं, ठीक है। इसी तरह से अब आपको दोस्तों चाइल्ड के बारे में पता होना चाहिए कि भाई आपका जो लर्नर है उसके क्या लक्षण हैं, ठीक है, और आपके आ, कौन से ऐसे फैक्टर हैं जो कि शिक्षण को प्रभावित करेंगे, शिक्षण की विधियाँ कौन-कौन सी होती हैं, जब आप टीचिंग करते हैं तो आप कौन-कौन से सामग्री का यूज़ करते हैं। बच्चों की आपको दोस्तों जैसे मैंने आपको पहले ही बताया कि बच्चों की भी आपको सी डी मतलब कि उनकी भी आपको दोस्तों मनोविज्ञान के बारे में दोस्तों पता होना चाहिए कि बच्चों में वृद्धि विकास, वृद्धि एवं विकास की अनुवांशिकी एवं वातावरण का प्रभाव उनमें क्या पड़ता है, तो ये सारी चीज़ें दोस्तों आपको यहाँ पर पता होनी चाहिए। अधिगम की का अर्थ क्या है, अवधारणा क्या है, ठीक है, इसको प्रभावित करने वाले कारक क्या हैं, ये आपको दोस्तों पता होनी चाहिए। अधिगम के जो दोस्तों सिद्धांत हैं जो कि दिए गए हैं, principle of learning and its effects, ये सारे दोस्तों आपको पता होने चाहिए। इसके अलावा बच्चों किस तरह से सीखते हैं, किस तरह से सोचते हैं, तो learning and thinking process of children, अभिप्रेरणा एवं अधिगम का प्रभाव, मोटिवेशन। इसके अलावा इंडिविजुअल डिफरेंसेस यानी कि हर बच्चा सेम नहीं है। इसके अलावा पर्सनालिटी, बुद्धि, ये सारे के सारे दोस्तों आपके क्या है, फैक्चुअल है। ऊपर वाले थोड़ा सा आपके क्या है कि ये पर्सन टू पर्सन वेरी करते हैं, सब्जेक्टिव है, लेकिन यहाँ पर आपको काफ़ी सारा फैक्चुअल देखने को मिलेगा। अब जैसे स्पेशल टाइप के आपके बच्चे होते हैं यानी कि विशेष आवश्यकता वाले अधिगमकर्ता होते हैं, तो उनके बारे में भी दोस्तों आपको पता होना चाहिए। जैसे कुछ बच्चे बहुत तेज होते हैं, बहुत कुछ प्रतिभाशाली होते हैं, कुछ बहुत मंदबुद्धि के होते हैं, तो उनकी क्या होती है, अपनी अपनी आवश्यकताएं होती है। अब अधिगम करने में क्या-क्या कठिनाइयाँ आती हैं, डिफिकल्टी इन लर्निंग, अधिगम के पठार आ जाते हैं, लर्निंग गैप होता है। इसके अलावा कोऑर्डिनेशन है, किस तरह से सामंजस्य बैठाया जाता है। और इसके अलावा दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि शिक्षण अधिगम प्रक्रिया और नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क 2005, ठीक है, शिक्षण अधिगम रणनीति एवं विधियाँ, ये दोस्तों आपसे पूछी जाएंगी वहाँ पर। इसके अलावा दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट मापन एवं मूल्यांकन, इसका अर्थ क्या है, ये क्यों अपनाया जाता है और कौन-कौन सी आपकी इवैल्यूएशन की टेक्निक्स हैं जो हम अपनाते हैं, सी सी ई क्या होता है, यानी कि कॉम्प्रिहेंसिव कंटिन्यूस इवैल्यूएशन क्या होता है, सतत एवं व्यापक मूल्यांकन क्या होता है, इसके बारे में। इसके अलावा देखिए दोस्तों एक्शन रिसर्च एंड शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 और इसके अलावा दोस्तों इस बार एन ई पी भी 2020 भी दोस्तों, यानी कि न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 भी दोस्तों इसमें जुड़ेगा। तो इस तरह के दोस्तों आपके पास 30 मार्क्स का दोस्तों ये सिलेबस निकल कर आता है। आप बिल्कुल इसको सिलेबस के अकॉर्डिंग ही आप प्रिपरेशन करें। अब दोस्तों हम बात करेंगे भैया कि जो आपका कॉमन सिलेबस के अलावा दोस्तों जो सब्जेक्टिव सिलेबस है जिसको कि 70 मार्क्स दिए गए। देखिए यहाँ पर आ, ये ऑफिशियल दोस्तों इनकी वेबसाइट में दिया हुआ है और ये आपको मैं प्रोवाइड भी करवा दूंगा टेलीग्राम चैनल में, हमारा टेलीग्राम चैनल भी है, वहाँ पर लिंक होगा, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। अबाउट सेक्शन में हमारा लिंक रहता है, वहाँ पर मैं काफ़ी सारी चीज़ें डालता रहता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि आपको विषयवार दिया गया है कि अगर आप बीएड हैं, एलटी हैं, ठीक है, और आपका क्या है भाई, आ, मतलब कि आपने बीपी, मतलब B, L T B P Ed किया हुआ है, ठीक है, तो आपके अभिवृत्ति के लिए तो दोस्तों आपके 30 अंक होंगे जो कि सबके लिए कॉमन है, जो कि मैंने बता दिया। अब दोस्तों आपके जो सब्जेक्ट में आने वाला है उसका दोस्तों यहाँ पर एक तरह से डिस्ट्रीब्यूशन किया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखिए जो इंटरमीडिएट स्तर है दोस्तों इसको 28 अंक यहाँ पर दिए गए हैं, आप देख सकते हैं कि इसको 28 अंक दिए गए हैं और बाकी के जो अंक हैं यानी कि जब आप 70 में से जब 28 को माइनस करेंगे यानी कि आपके पास दोस्तों आप देख सकते हैं कि जो 42 अंक है, 42 अंक का आपका दोस्तों क्या दिया गया है, एक तरह से ये आपका स्नातक स्तर का दिया है, यानी कि ग्रेजुएशन लेवल का आपको दिया गया है। तो 28 नंबर का इंटरमीडिएट लेवल और स्नातक स्तर का दोस्तों आपको 42 नंबर का दिया गया है। तो कुल मिला के आप देख सकते हैं कि इसका जो अंक हो जाता है वो कितना हो जाता है, 70 हो जाता है, और 70 में 30 जोड़ेंगे तो कुल कितना हो जाता है, 100 हो जाता है, ठीक है ना। तो ध्यान रखना है कि जब आप एग्जाम देंगे lt का तो वहाँ पर इंटरमीडिएट लेवल का 28 मार्क्स का आता है, ग्रेजुएट लेवल का 42 मार्क्स का वहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर देखिए साफ साफ दे रखा है कि जैसे मान लेते हैं अगर आप सामान्य से बिलोंग करते हैं तो अगर आप lt सामान्य है तो आपका क्या-क्या सब्जेक्ट होते हैं, इतिहास है, भूगोल है, राजनीति विज्ञान है, अर्थशास्त्र है, सबसे सेवन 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 नंबर का आता है, यानी कि सात चौका अट्ठाईस ये आपका इंटरमीडिएट लेवल का आएगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ग्यारह ग्यारह दस दस का गैप दिया हुआ है, मतलब कि डिस्ट्रीब्यूट किया हुआ है, तो यहाँ पर आपको 42 मार्क्स का इसमें से आएगा, तो कुल मिला के 70 मार्क्स का ऐसे बनेगा। लेकिन अगर आप lt गणित के लिए अप्लाई करते हैं तो यहाँ पर गणित और भौतिक विज्ञान मांगा जाता है, तो गणित का यहाँ पर आप देख सकते हैं 20 मार्क्स का है, जबकि भौतिक विज्ञान का 8 मार्क्स का, यानी कि टोटल आपका 28 मार्क्स का। इसी तरह से यहाँ पर गणित का 29 और यहाँ पर आपका 13, तो यानी कि 42 मार्क्स का आपको दिया हुआ है। तो इस तरह से दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं। सिमिलरली अगर आप lt विज्ञान की तैयारी करते हैं तो आपके पास रसायन विज्ञान, वनस्पति विज्ञान, जन-, जंतु विज्ञान, इनको 10 मार्क्स, 9 और 9 ऐसे करके दोस्तों इन्होंने डिवाइड किया है। तो आप देख सकते हैं कि रसायन विज्ञान को यहाँ पर 14 मार्क्स, वनस्पति विज्ञान को 14 मार्क्स, जंतु विज्ञान को 14 मार्क्स दिए गए हैं। कहने का मतलब है कि बिल्कुल इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन किया गया है। जेडबीसी मांगी जाती है अगर आप lt साइंस बनना चाहते हैं। सिमिलरली अगर आप lt Hindi बनना चाहते हैं तो Hindi में 14 और संस्कृत में भी आपको 14 दिए गए हैं, मतलब कि अगर आप इंटर लेवल का पढ़ेंगे, और बाकी ग्रेजुएट लेवल पे Hindi को ही 42 मार्क्स दिए गए हैं। तो आप देख सकते हैं क्योंकि जब lt Hindi है तो वहाँ पर आपसे संस्कृत भी मांगी जाती है, ठीक है ना। अगर आप lt Hindi बनना चाहते हैं तो इंटर में संस्कृत के रूप में एक सब्जेक्ट के रूप में आपने पढ़ा होना चाहिए या फिर आपने ग्रेजुएशन में संस्कृत होनी चाहिए, ये आपकी lt Hindi की योग्यता मांगी जाती है। इसी तरह से अगर आप lt संस्कृत बनना चाहते हैं तो फिर आपने संस्कृत ही मांगा जाता है ग्रेजुएट लेवल पर भी। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं संस्कृत है 28, संस्कृत है 42, तो यहाँ पर संस्कृत ही पढ़नी है। lt उर्दू वाले को उर्दू ही पढ़नी है, अंग्रेजी वालों को अंग्रेजी पढ़नी है, इंटर और ग्रेजुएट लेवल की बंगाली, यानी कि जब आप लैंग्वेज की बात करेंगे तो यहाँ पर कोई इतना दिक्कत नहीं है। दिक्कत है ऊपर जहाँ पर आपके सब्जेक्ट अलग-अलग हैं लैंग्वेज को छोड़ के, जैसे कि सामान्य गणित, विज्ञान, Hindi. तो यहाँ पर दोस्तों आपको कुछ और चीज़ें भी पढ़ने को मिल सकती हैं, मतलब आपको अपना सब्जेक्ट में सभी चीज़ों में कमांड आपकी होनी चाहिए। यहाँ पर आपकी दोस्तों क्या है कि लैंग्वेज पर ही कमांड दिखती है। पंजाबी में पंजाबी में आपकी कमांड हो, कला में आपसे कला से संबंधित ही प्रश्न पूछे जाते हैं। तीस कला वालों को तो और भी फायदा है कि इनको तो दोस्तों टीचिंग एप्टीट्यूड भी यहाँ पर देखने को नहीं मिलता है, इनसे केवल कला से संबंधित ही टोटल 100 मार्क्स का पेपर पूछा जाता है। इस तरह से lt शारीरिक शिक्षा की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि टीचिंग एप्टीट्यूड और इसके अलावा 28 की शारीरिक शिक्षा और ट्वेंटी फोर्टी टू की शारीरिक शिक्षा फिजिकल एजुकेशन। अब देखिए यहाँ पर ये जो ये जो गैप दिया हुआ है, ये क्यों दिया हुआ है, कई लोगों के मन में असमंजस हो रहा होगा, क्योंकि lt कला में बीएड योग्यता दोस्तों मांगी नहीं जाती है। अब इसी पर दोस्तों इतना विवाद चल रहा है क्योंकि अभी फिलहाल जब आयोग ने बीएड की मतलब जब lt की पोस्ट निकाली थी तो उसमें इनकी नियमावली में तो ये मेंशन किया गया है कि कला के लिए बीएड चाहिए, लेकिन जब इन्होंने फॉर्म निकाले तो उसमें से बीएड की योग्यता को हटा दिया। और जब बीएड की योग्यता को इन्होंने हटा दिया तो इसमें क्या हुआ कि जो जिन बंदों ने कला प्लस बीएड किया हुआ था वे लोग कोर्ट चले गए कि इन्होंने नॉन बीएड वालों को कैसे यहाँ पर मौका दे दिया। अब ये लोग एग्जाम दे चुके हैं, इनका रिजल्ट आना है, तो अभी दोस्तों यही मैटर चल रहा है। इस कारण से lt कला का रिजल्ट आज तक पेंडिंग है, क्योंकि अभी जो बीएड वाले हैं वो ये मानते हैं कि भैया नॉन बीएड वाले एग्ज़ाम को दे ही नहीं सकते, तो उनका तो दावा बनता ही नहीं है। तो ये मामला अभी तक दोस्तों कोर्ट में चल रहा है, इसी कारण से यहाँ पर इनसे टीचिंग एप्टीट्यूड भी नहीं पूछा गया है। इसके अलावा lt संगीत है तो आप देख सकते हैं संगीत का भी वही है, गृह विज्ञान में भी वही है, वाणिज्य में वही है। तो इन सब्जेक्ट में दोस्तों कहीं ना कहीं आपको अपने सब्जेक्ट में ही पकड़ बनाए रखना अति आवश्यक है। और ध्यान रखना है कि जो भी आपसे इंटरमीडिएट स्तर का जो पाठ्यक्रम होगा वो एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग ही होगा, ये आपको यहाँ पर साफ-साफ दोस्तों बताया गया है।
तो दोस्तों कुल मिला के आपने देखा कि भाई अगर आपको lt एग्ज़ाम को निकालना है तो सिंपल सी बात है कि आपके सामने 100 नंबर का एक प्रश्न पेपर होगा जिसमें आपको दो पार्ट दिए होंगे। एक 30 मार्क्स का आपसे टीचिंग एप्टीट्यूड पूछा जाएगा, 70 मार्क्स का आपसे आपका सब्जेक्ट दोस्तों यहाँ पर पूछा जाएगा। इन दोनों को मिला के आपका दोस्तों जो भी मेरिट लिस्ट में के अकॉर्डिंग आपका इसमें आपके जितने मार्क्स होंगे उसके अकॉर्डिंग ही दोस्तों आपको सिलेक्शन मिलेगा। तो सिंपल सी बात है, आपको एक सौ नंबर का पेपर दोस्तों क्लियर करना है और उसके बाद आपका डायरेक्टली इसमें सिलेक्शन हो जाएगा। और सिंपल सी बात है कि आपको अपने डॉक्यूमेंट दोस्तों पूरे कर लेने हैं। इसके बाद जो अगला चरण होगा वो केवल डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का होगा। अगर आपके अपने सारे डॉक्यूमेंट पूरे हैं तो जल्दी ही दोस्तों आपके हाथ में सरकारी नौकरी होगी उत्तराखंड राज्य के अंतर्गत। आई होप कि दोस्तों आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो अपने दोस्तों के बीच में जरूर शेयर कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then take care and good bye.